Hello friends, welcome to Awesome Tech Rider. दोस्तों, आज मैं आपके पास लेके आया हूँ shinexpro की तरफ से एक helmet cleaner, जो कि एक्सटीरियर और इंटीरियर दोनों के लिए है। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे ऐसे helmet cleaner अवेलेबल है, क्योंकि मैं shinexpro का पहले भी प्रोडक्ट यूज़ किया हूँ, एक भरोसा बन गया है, तो मैंने सोचा कि इसको भी मैं ट्राई करके देखता हूँ। मेरे पास एक्सोर का वेनम हेलमेट है, जिसका हर एक पैड को आप खोल के निकाल सकते हैं और खोल के निकालने के बाद क्लीन करने में बहुत आसान भी होता है, अच्छे से क्लीन भी होता है। लेकिन मेजोरिटी ऑफ पर्सन जो हेलमेट यूज़ करते हैं उनका जो पैड है हेलमेट का वो खुलता नहीं है, तो उस रेस्पेक्ट से मैं इसको मैं क्लीन करने वाला हूँ। ऑनेस्टली स्पीकिंग ये हेलमेट को लास्ट टू मंथ से मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ। जो कंडीशन जो था पसीना होके, तो उस कंडीशन में रख रख के अंदर में थोड़ा फंगस भी डेवलप हो गया है, तो उसको मैं क्लीन कर दिखाऊंगा। और दिखाने के लिए एक येलो कलर का मैं माइक्रोफाइबर क्लोथ यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। ये है प्रोडक्ट इटसेल्फ। ये बेसिकली एक एडवांस फार्मूले से बना गया है, जो आपका स्किन और हेयर में कोई ऐसा कोई रिएक्ट नहीं करेगा, इचिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल भी सेफ है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट इसमें नहीं है। तो चलिए इसको यूज़ करते हैं। पहले आपको अच्छे से इसको शेक कर लेना है और यूनिफॉर्मली अच्छे से आपको हर एक पार्ट में, कॉर्नर में आपको इसको स्प्रे करना है कुछ इस तरह से। और एक चीज़ बता दूं, इसके अंदर में एक्चुअली फोम नहीं है। जब इसको स्प्रे करके हाई प्रेशर है अंदर में, जब इसको आप प्रेस करते हैं नोजल को, तो अंदर में जो मटेरियल है बाहर में निकल के ये फोम डेवलप होता है बाहर में, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। ठीक है, जैसे मैं स्प्रे करूँ वहीं पे ये फोम डेवलप हो रहा है। तो हर एक कॉर्नर में आपको अच्छे से स्प्रे करना है। ये पर्टिकुलरली जो टैग है बहुत ज़िद्दी टाइप का रहता है, ये जो मैल रहता है, तो यहाँ पे ट्राई करने के लिए एक मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे कितना अच्छे से निकल पाता है। तो कुछ देर रखने के बाद फोम अच्छे से डिजल्व हो जाए जो मैल है इसके साथ, तो लूज हो जाएगा और अच्छे से आपको माइक्रोफाइबर से स्क्रबिंग चालू करना है। जेंटली, ज़्यादा जोर देने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ा स्क्रब करने से कितना मैल ये निकाल के बाहर लेके आ रहा है, जो कि नेकेड आई से उतना विजिबल नहीं था। तो यहाँ पे देखिए माइक्रोफाइबर में कितना गंदा निकल के आया है और बहुत अंदर में स्मेल था दोस्तों, हाँ, इतना दिन रखने के बाद। और एक हाइजीन मेंटेन करना चाहिए जब भी आप हेलमेट को यूज़ कर रहे हैं। तो ये देखिए टैग कितना अच्छे से अभी क्लीन हो चुका है। और ये क्लीनिंग पार्ट देख के मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो shinexpro का helmet cleaner है, मैं अपने कार का जो डोर पैडिंग जो रहता है कपड़ा का, उसमें भी यूज़ करके आपको दिखाऊंगा कि क्या वो वहाँ पे काम करता नहीं। तो देखिए यहाँ पे कितना अच्छे से अंदर में क्लीन हो चुका है, बिल्कुल भी नया लग रहा है। तो कुछ इस तरह से इसका आउटपुट निकल के आता है। अब बारी है इसका जो एक्सटीरियर पार्ट है, आपको सिंपली इसको स्प्रे करना है, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। और वाइज़र में अगर ये लग जाता है तो आपको सिंपली वाइप करना है पानी से और कुछ नहीं, ऐसा कोई नहीं कि वाइज़र में ब्लर हो जाएगा, ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा।
तो कुछ इस तरह से स्प्रे करने के बाद आपको कुछ देर के लिए छोड़ देना पड़ेगा। कुछ देर का मतलब फॉर से थर्टी या वन मिनट के लिए छोड़ दीजिए, ताकि जो मैल है अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए उसके साथ, ठीक है। और फिर आपको एज यूजुअल थोड़ा आपको रब करना पड़ेगा। एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे गंदा तो उठ के बाहर आ ही रहा है, साथ ही साथ हेलमेट में एक जो लुक है उसको रिट्रेन कर रहा है, जो नया जो इसका लुक था हेलमेट का। तो प्रोडक्ट में जब यूज़ कर रहा था अपने हेलमेट पे, तो जो मैंने डिसीजन लिया था कि shinexpro का ये प्रोडक्ट मैं परचेस करके ट्राई करूँगा, उसमें कोई भी शक नहीं रहा मेरा, टोटली डाउट क्लियर हो गया, एकदम बढ़िया से क्लीन हो रहा है। और एक बहुत सेटिस्फेक्शन लेवल मेरा जो है खुद का, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अच्छा मिल रहा है, क्योंकि इसका जो फ्रेगनेंस है बहुत ही प्लेजेंट है, एकदम हेलमेट नया जैसा लग रहा है। और यूज़ करने के बाद भी ऑब्वियसली एक अच्छा एनवायरनमेंट भी बना रहेगा। तो देखिए कितना अच्छे से ये क्लीन हो गया है यहाँ पे। ईच एंड एवरी कॉर्नर को आप टारगेट कीजिए, कोई भी पार्ट को छोड़िए मत, तभी जाके आप आपको एक अच्छा आउटपुट देखने को मिलेगा। तो देखिए ओवरऑल माइक्रोफाइबर में कितना गंदा निकल के बाहर आया है। और मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, अगर आप अपने हेलमेट से प्यार करते हैं और एक हाइजीन मेंटेन करना चाहते हैं तो shinexpro का Helmet Cleaner आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। एक बार ट्राई करके आप देखिए, खुश हो जाओगे। इसे आप किसी भी टाइप का हेलमेट में यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई बाउंड्रीज नहीं है, कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है, किसी भी पार्ट में इसको यूज़ कर सकते हैं। रबर हो, विनाइल हो, कुछ भी लगा है आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई रिएक्शन नहीं करने वाला है, उल्टा जो भी मैल लगा हुआ वो निकल के आएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका बाय लिंक दिया गया है, आप वहां से क्लिक करके परचेस कर सकते हैं। डेमोन्स्ट्रेशन अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.